The Dawn Express, आईना सच का।
आदमी पार्टी के मुखिया एवं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल तथा उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने मंगलवार को आम आदमी पार्टी की घोषणा पत्र जारी किया। दिल्ली विधानसभा चुनाव 2020 के लिए आम आदमी पार्टी ने अपनी घोषणा पत्र में दिल्ली को दुनिया का सबसे बेहतरीन शहर बनाने का लक्ष्य रखा है। इससे पहले आम आदमी पार्टी एक गारंटी कार्ड जारी कर
गया और हमारा भी मैनिफेस्टो आ गया। और जनतंत्र में जरूरी है बहस। ये जरूरी है कि इसके ऊपर बहस हो कि वो क्या वायदे कर रहे हैं और हम क्या वायदे कर रहे हैं। ये जरूरी है कि जनता के सामने जनता को मौका मिले प्रश्न करने का और दोनों पार्टियाँ अपनी बात बताएँ कि उन्होंने जो वादे किए क्या वो संभव हैं, क्या जनता उन वादों को सही मानती है या हमने जो वादे किए या हमने जो काम किए। तो मैं आज बीजेपी से कहना चाहता हूँ कि दिल्ली के लोग ये चाहते हैं कि बीजेपी अपना सीएम कैंडिडेट डिक्लेयर करे और उस सीएम कैंडिडेट के साथ मैं बहस करने के लिए तैयार हूँ।
चुकी है। आइए जानते हैं आखिर क्या है आम आदमी पार्टी के घोषणा पत्र की मुख्य बातें। सबसे पहले बिजली पानी को फ्री बिजली और पानी की बात कही है। 24 घंटे 200 यूनिट फ्री बिजली तथा 24 घंटे नल से साफ पानी की सुविधा। जमुना को साफ करने की गारंटी, जन लोकपाल स्वराज बिल, इसका भी वादा किया है पार्टी ने। आम आदमी पार्टी ने एक बार फिर से जो उसका डोर स्टेप डिलीवरी का वादा था, जो पिछली बार भी बड़े जोर शोर से इस पे बात कर रही थी, उसको एक बार फिर से उन्होंने कहा है कि सभी के लिए खाद्य सुरक्षा और राशन की आपूर्ति में पारदर्शिता और जवाबदेही सुनिश्चित करने के साथ साथ इसके लिए क्रांतिकारी पहल के रूप में राशन की डोर स्टेप डिलीवरी यानी उपभोक्ता के घर तक राशन को पहुंचाने का वादा किया है। अनधिकृत कॉलोनियों का नियमितीकरण और रजिस्ट्री। केंद्र सरकार ने अनधिकृत कॉलोनियों के भू उपयोग को नियमित और परिवर्तित नहीं किया है। अनधिकृत कॉलोनियों को नियमित करने के लिए आप सरकार केंद्र सरकार पर दबाव बनाना जारी रखेगी, जिससे सभी को उनके घरों की उचित रजिस्ट्रियां मिल सके। संविदा कर्मचारी, यह सुनिश्चित किया जाएगा कि दिल्ली सरकार के साथ कार्यरत सभी संविदा कर्मचारियों को अस्थायी किया जा सके। किसानों के लिए, किसानों की भूमि पर अन्यायपूर्ण तरीके से लगे प्रतिबंध को हटाने के लिए केंद्र सरकार पर दबाव बनाया जाएगा। भूमि सुधार अधिनियम की धारा 33 और इक्यासी में संशोधन हो ताकि किसान भूमि का उपयोग अपनी इच्छा के अनुसार कर सकें।
जन लोकपाल बिल। आम आदमी पार्टी ने दिसंबर 2015 में दिल्ली विधानसभा में जन लोकपाल बिल 2015 पारित किया था। यह पाँच वर्षों से केंद्र के पास लंबित है। आप केंद्र सरकार द्वारा दिल्ली जन लोकपाल बिल पास करवाने के लिए संघर्ष जारी रखेगी। दिल्ली स्वराज बिल। दिल्ली सरकार ने इसके लिए जून 2016 में शहर भर में 17 विधानसभा क्षेत्रों में उनतीस मोहल्ला सभाओं के गठन की मंजूरी दी थी ताकि लोगों को रोज़ाना की तमाम समस्याओं का हल किया जा सके। आप केंद्र सरकार के साथ मिलकर एक मज़बूत दिल्ली स्वराज विधेयक लाने का प्रयास करेगी। सीलिंग। कानूनी और प्रशासनिक कदम उठाते हुए आप केंद्र सरकार डीडीए और एमसीडी पर दबाव डालेगी कि वे उद्योगों और दुकानों को सील न होने दें और सील की गई दुकानें खोली जाए। सर्किल रेट। वास्तविक बाज़ार मूल्यों को ध्यान में रखकर दिल्ली में सर्कल रेट को व्यापक समीक्षा और युक्तिकरण किया जाएगा ताकि संपत्ति मालिकों के हितों की रक्षा हो। देशभक्ति पाठ्यक्रम। दिल्ली के सरकारी, दिल्ली सरकार के स्कूलों में शुरू की गई हैप्पीनेस करिकुलम और इंटरप्रेन्योरशिप करिकुलम की सफलताओं के बाद अब देशभक्ति पाठ्यक्रम भी लाया जाएगा। यमुना रिवर साइड विकास। यमुना नदी को पुनर्जीवित करने के साथ साथ केंद्र सरकार के साथ मिलकर यमुना पर एक सुंदर रिवर साइड का विकास किया जाएगा। यह यमुना इकोसिस्टम को बनाए रखने और दिल्ली के लिए एक नया पर्यटन स्थल बनाने में बड़ी भूमिका निभाएगा। मेट्रो नेटवर्क। दिल्ली को दुनिया का सबसे बड़े मेट्रो नेटवर्क में से एक बनाने के लिए दिल्ली के मेट्रो नेटवर्क को 500 किलोमीटर से ज़्यादा बढ़ाया जाएगा। बुराड़ी, किराड़ी, बिजवासन, नरेला, करावल नगर, मंगोलपुरी जैसे अन्य क्षेत्रों को मेट्रो से जोड़ा जाएगा। सफ़ाई कर्मचारियों की नियुक्ति। दिल्ली की सड़कों को साफ़ सुथरा बनाए रखने के लिए पर्याप्त संख्या में सफ़ाई कर्मचारी नहीं है। दिल्ली जनगणना 2011 की जनगणना के आधार को मानते हुए आवासीय कॉलोनियों में तेज़ी से विस्तार को ध्यान में रखते हुए नए सफ़ाई कर्मचारियों की नियुक्ति सुनिश्चित की जाएगी। पुराने वैट मामले का निस्तारण। पुराने वैट मामले को निपटाने के लिए एमनेस्टी स्कीम लाई जाएगी। इसके तहत 2017 या उससे पहले से लंबित मामलों का छूट देकर निस्तारण किया जाएगा, निस्तारित किया जाएगा। महिलाओं की भागीदारी। गृहिणियों को अपने घरों से या आसपास नौकरी या व्यवसाय के अवसरों से जोड़ने की पहल की जाएगी, ताकि वे अपने घरेलू आय के साथ साथ दिल्ली और राष्ट्रीय राजधानी की अर्थव्यवस्था में योगदान कर सकें। महिलाओं को सस्ती पूंजी और अपेक्षित कौशल के अवसर दिए जाएँगे।
बाजार और औद्योगिक क्षेत्रों का विकास। दिल्ली के बाजारों और औद्योगिक क्षेत्रों के विकास के लिए पर्याप्त धन आवंटित किया जाएगा। पुनर्वास कॉलोनियों के लिए मालिकाना अधिकार। केंद्र सरकार के साथ मिलकर पुनर्वास कॉलोनियों के निवासियों को फ्री होल्ड की स्थिति का पूर्ण मालिकाना अधिकार सुनिश्चित किया जाएगा। ओबीसी प्रमाण पत्र के नियम सरल होंगे। ओबीसी प्रमाण पत्र के लिए वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे से पहले के निवास प्रमाण पत्र की बाध्यता को खत्म करने के लिए केंद्र सरकार पर दबाव बनाया जाएगा। यह नियम लागू करवाया जाएगा कि पिछले पाँच साल से दिल्ली में रह रहे व्यक्ति को ओबीसी प्रमाण पत्र जारी किया जाए। भोजपुरी की मान्यता। भोजपुरी भाषा को भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए केंद्र सरकार पर दबाव बनाया जाएगा। उन्नीस सौ चौरासी सिख विरोधी नरसंहार पीड़ितों के लिए न्याय। उच्चतम न्यायालय द्वारा जस्टिस एस एन ढींगरा के अधीन गठित एसआई के निष्कर्षों पर तत्काल कार्रवाई हो और चौरासी सिख विरोधी नरसंहार के पीड़ितों को न्याय की मांग करेगी। फसल नुकसान पर मुआवजा। हम किसान को पचास हजार रुपये प्रति हेक्टेयर के हिसाब से फसल नुकसान पर मुआवजा देना जारी रखेंगे। देश में फसल नुकसान पर किसानों को दिए जाने वाला यह सबसे अधिक मुआवजा है। रेहड़ी पटरी संचालकों को कानूनी संरक्षण। रेहड़ी पटरी विक्रेता और फेरी वालों को कानूनी सुरक्षा देने वाला दिल्ली भारत का पहला राज्य बनेगा। छह महीने के भीतर वेंडिंग का प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। एमसीडी और दिल्ली पुलिस के हाथों रेहड़ी पटरी विक्रेताओं के उत्पीड़न को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय गुणवत्ता वाले कियोस्क स्थापित करेंगे। दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा। आम आदमी पार्टी दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा देने पर जोर देती रहेगी। आप सरकार द्वारा लाए गए दिल्ली राज्य विधेयक 2016 के मुसौदे में पूर्ण राज्य को परिभाषित किया गया है, जिसमें नई दिल्ली क्षेत्र यानी नई दिल्ली नगर पालिका परिषद के अधिकार वाले क्षेत्र को छोड़कर अन्य क्षेत्र को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया जाए।
जब देश का हर बच्चा अच्छी शिक्षा पाएगा, जब हर भारत के बंदे का अच्छा इलाज हो पाएगा, जब सुरक्षा और सम्मान महिलाओं में आत्मविश्वास जगाएगा, जब सस्ती बिजली पानी हर घर को मिल पाएगा, जब धर्म जाति से ऊपर उठकर हर जन भारत को आगे बढ़ाएगा, तभी अमर तिरंगा आसमान में शान से लहराएगा। ये इसका विजन है।